नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। वीडियो में बात करेंगे PSL के मैच नंबर तीन के बारे में। मुल्तान और क्वेटा के बीच में मैच होगा। इन डेप्थ एनालिसिस के साथ मैं आपके सामने पेश करूंगा। रिजवान क्या फिर से स्कोर करेंगे, और अगर रिजवान नहीं तो कौन, रिजवान नहीं तो कौन, इसके बारे में वीडियो में चर्चा करेंगे। कौन से प्लेयर पे कितना फोकस करना है, स्मॉल लीग में किसे लेकर चलोगे, जीएल में अगर कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन करना है तो किस पे रिस्क ले सकते हैं। बहुत सारी चीजें जो आपको इस वीडियो में मिलने वाली हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना, एक बेहतरीन रैंक लेकर आप निकलोगे। और दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी है, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन पर प्रेस कर देना और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी फायदा मिल पाएगा। और जो हमारा फाइनल अपडेट है, जो फाइनल टीम है, जैसे मान लीजिए कि अगर कोई नया प्लेयर टीम में ऐड होता है तो उसका आपको रिकॉर्ड और उस प्लेयर को टीम में पिक करना है नहीं करना है, ये मैं आपको Telegram पे क्लियर कर देता हूं। तो Telegram का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना, Telegram पर हमें ज्वाइन कर लीजिएगा। फ्री है आप लोगों के लिए, किसी को भी एक रुपये देने की आवश्यकता नहीं है। अब बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम पर यह मैच होगा। पहला मैच भी इसी मैदान पर खेला गया था और एक अच्छा स्कोर हमने देखा था। और इस मैदान पर टोटल अभी तक मात्र चार ही मैचेस खेले गए हैं। पिछला मैच था हटा दिया जाए, उससे पहले जो आखिरी मैच था वो 2020 में खेला गया था। अब पिछले मैच में क्या पिच थी उस पर नजर डालेंगे। पहले आपको बता दूं कि 170 इस मैदान का एवरेज स्कोर है, जो कि एक अच्छा बैटिंग विकेट हम मान सकते हैं। मैदान पर दो बार ऐसा हुआ है जब 170 से लेकर 190 के बीच का स्कोर बना है, एक बार 190 से ऊपर का स्कोर गया है और लास्ट मैच में लाहौर ने 175 किया था। आखिरी मैच में जो 15 रन थे वो मुल्तान चेस नहीं कर पाई, नहीं तो चेस करना आसान दिख रहा था, चेस करना आसान दिख रहा था। लास्ट का जो एक ओवर था उसमें 15 रन नॉर्मली चेस हो जाते हैं। तो हम ये मान के चल सकते हैं कि सेकंड बैटिंग करना ज़्यादा आसान आपको देखने मिल सकता है, थोड़ा बहुत तो ड्यू आपको देखने मिल जाएगा। अब यहाँ पे फ़खर जमान ने छियासठ रनों का स्कोर कर दिया था, ओपन करने आए। हालांकि दोस्तों बहुत सारे जो इनके रन थे वो मिस हिट में थे। दूसरी तरफ रिजवान ने 75 का स्कोर किया था। यहाँ पावर प्ले में कोई विकेट नहीं गया पहली पारी में, दूसरी पारी में भी पावर प्ले को कोई विकेट नहीं मिला था। फास्ट बॉलर्स ने निकाले थे छह विकेट और स्पिनर्स के खाते में चार विकेट आए थे। अब इसके पहले जो पिछले साल मैचेस हुए थे वहां पर क्या हमने देखा था, जरा वो भी देख लेते हैं। रायले ratio नंबर पांच पर बैटिंग कर रहे थे, शतक लगाया। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे मोइन अली ओपन करने आए थे, पैंसठ का स्कोर किया। यहाँ पे हैदर अली थे जो कि नंबर तीन बैटिंग कर रहे थे, इन्होंने 47 का स्कोर किया। मतलब अगर लास्ट के चार मैचेस उठाते हैं तो इनमें से तीन मैचेस ऐसे निकले जहां पर टॉप ऑर्डर ने आपको बेहतर करके दिया है और इंक्लूडिंग टू लास्ट मैच। तो हम ये मान के चल सकते हैं कि टॉप ऑर्डर आपको पहली पारी में अच्छा करके देगा। बाकी हमें रिकॉर्ड देखने की जरूरत है कि किसका रिकॉर्ड बेहतर है। वैसे आप मुल्तान की तरफ से तो काफी हद तक दोस्तों निश्चिंत हो सकते हैं कि वहां पे आपको रिजवान मिल जाते हैं जो अच्छा कर सकते हैं, लेकिन क्या दूसरी टीम में भी ऐसा कोई प्लेयर है, वो हम जरा देख लेंगे आगे चल के। अब सेकंड इनिंग की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे रिजवान 75 किया, यहाँ पे वॉटसन ने 80 किया था, यहाँ पे एलेक्स हेल्स ने स्कोर किया था और लास्ट जो मैच है यहाँ पे रायले ratio नंबर चार पर बैटिंग कर रहे थे। तो कुल मिलाकर यहाँ पर भी हमने यही देखा कि टॉप थ्री ने बेहतर किया था लास्ट चार में से तीन मैचेस में। तो दोनों पारियों में टॉप थ्री पर हमें फोकस करके चलना होगा, कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अब अगर बात करें कि विकेट्स किसके खाते में ज़्यादा रहे, फास्ट बॉलर्स के खाते में या फिर स्पिनर्स के खाते में, तो जो मैचेस हमने देखे हैं तो आप यहाँ पे क्या देखोगे, छह विकेट जो है वो फास्ट बॉलर्स को मिले, चार स्पिनर के खाते में ज़रूर थे, लेकिन इसमें से जो उसामा मीर को विकेट मिले थे दोनों वो गेंदें ऐसी नहीं थी कि विकेट अब जो गेंदबाजी की क्वालिटी से मिली हो, बल्लेबाजी ने बल्लेबाजों ने अपनी तरफ से विकेट फेंक कर गए थे। तो मैं ये जो विकेट है मैं स्पिनर के खाते में काउंट ऐसे तो नहीं करने वाला हूं। इसके अलावा इसके पहले जो मैचेस हैं यहाँ पर सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को कुछ विकेट्स मिले हैं, यहाँ पर भी कुछ विकेट हैं, तो हम ये मान के चल सकते हैं कि एवरेज आपको टोटल चार विकेट तक जो है दोनों पारियों को मिला के चार से लेकर पांच आप जा सकते हो, वो स्पिनर्स के खाते में देखने मिल जाएंगे। बाकी जो मैक्सिमम विकेट है वो फास्ट बॉलर्स को ही आपको देखने मिलने वाले हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में, लेकिन अगर हमें पिच से रिलेटेड और कुछ भी इंफॉर्मेशन मिलती है तो वो मैं आपको Telegram पर बाकायदा क्लियर कर दूंगा। तो जो लोग Telegram पर नहीं है ज्वाइन कर लीजिएगा। दोनों टीमों ने अभी तक टोटल जो मैचेस खेले हैं वो है नौ, और जिनमें से मुल्तान ने पांच मैचेस को विन किया है, क्वेटा ने चार मैचेस को विन किया। लास्ट टाइम जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई तो मुल्तान के थे 245 रन तीन विकेट पे, मात्र तीन विकेट पे, और क्वेटा ने 128 रन ही बना पाए थे। अब यहाँ पे मसूद के सत्तावन थे, रिजवान ने 83 का स्कोर किया, रायले ratio के 71 थे। आसिफ अफरीदी, धानी, डेविड विले और खुशदिल शाह सभी ने दो दो विकेट निकाले थे। तो दूसरी तरफ जैसन रॉय का अड़तीस था और उमर अकमल ने 50 का स्कोर किया। अब इसके पहले जो मैच हुआ वो भी मुल्तान ने ही जीता था, और यहाँ पे शान मसूद के 88 थे, टिम डेविड का 28, खुशदिल शाह, डेविड विले और इमरान ताहिर ने तीन तीन विकेट निकाले। खुशदिल शाह दोस्तों ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज हैं, आप देख रहे हैं इन्होंने दोनों मैचेस में विकेट किया था। तो दूसरी तरफ बेन डकेट का 47, इफ्तिकार अहमद के तीस थे और मोहम्मद हसनैन ने दो विकेट निकाले थे। तो कहीं ना कहीं मुल्तान का पलड़ा लास्ट ईयर बहुत ज़्यादा भारी था। अब हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेयर कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे मुल्तान सुल्तान की। आप लोग कहोगे कि दोस्तों ग्राउंड रिकॉर्ड क्यों अवेलेबल नहीं है, रीज़न ये कि इस मैदान पर सिर्फ चार मैचेस हुए हैं। अब दोस्तों उनमें से भी आखिरी मैच 2020 में खेला गया था, बहुत कम ऐसे प्लेयर हैं जो 2020 में भी खेल रहे थे और आज भी खेल रहे हैं। अब ऐसे में क्या होता है कि दोस्तों उनके रिकॉर्ड आपको मिलेंगे नहीं, तो यहाँ पे जो इक्का दुक्का मैचेस खेले हैं, इक्का दुक्का प्लेयर्स ने, उनका रिकॉर्ड लिखने से आपको फायदा मिलेगा नहीं। तो वही चीज़ आपको बताई जाएगी जो आपके काम की होगी। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं मुल्तान सुल्तान के जो प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन है उनका क्या रिकॉर्ड रहा है और उन्होंने कैसा अभी तक खेला है लास्ट मैचेस में और क्या कर सकते हैं। लास्ट मैच शान मसूद काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी, मैं कहूँगा कि आप उन्हें टीम में पिक कर सकते हो। छः पारी दो सौ तिरासी रन और सैंतालीस का एवरेज है इनका अभी तक देखा जाए क्वेटा के सामने, और तीन बार पचासी ऊपर का स्कोर है, 88 इनका हाईएस्ट स्कोर है। और बता दूं कि ये जो तीन पचास आप देख रहे हैं, ये तीनों पचास इन्होंने सामने वाली टीम के सामने पहले बैटिंग करते हुए बनाए हैं। तो स्पेशली अगर ये पहले बैटिंग कर रहे हैं तो आप बाकायदा इन्हें अपनी टीम में पिक करिएगा, चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन जीएल में रख सकते हो, स्मॉल लीग की सलाह अभी नहीं है। और इनका रिकॉर्ड अगर पिछले दो से तीन सालों की बात करें, मतलब 2021 से लेकर 2023 तक, तो इन्होंने 43 के एवरेज को मेंटेन किया है, 9 बार 50 से ऊपर का स्कोर है। स्पेशली पहले बैटिंग बड़ा कमाल है, 6 बार 50 है, सेकंड बैटिंग में तीन पचास है। और जो मोहम्मद हसनैन, आप जानते होंगे मोहम्मद हसनैन को राइट आर्म फास्ट बॉलर है, वो इन्हें पहले भी दो बार आउट कर चुके हैं, पहले भी दो बार आउट कर चुके हैं। इसके अलावा राइट आर्म लेग ब्रेक जो गेंदबाज है वो इन्हें परेशान कर सकता है। 20 का एवरेज इनका राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने। अब सामने वाली टीम में कौन है right arm leg break? Wanindu Hasaranga. अब लेकिन वानिंदु हसरंगा पावर प्ले में गेंदबाजी नहीं करते हैं, तो ये इनको बेनिफिट मिल जाएगा, मतलब यहां कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद दोस्तों अगला नाम है रिजवान का, मोहम्मद रिजवान 75 का स्कोर नॉर्मली अच्छा करते हैं, आप सभी जानते हैं कि उनका नाम भी पिछले साल काफ़ी टॉप पे रहा इंटरनेशनल में भी। और देखा जाए तो क्वेटा के सामने 50 का एवरेज को मेंटेन किया है, दोनों पारियों में एक एक पचास है और इन्होंने टोटल अभी तक दो सौ बावन रनों का स्कोर किया है। और यहाँ जो मोहम्मद हसनैन है वो इन्हें पहले भी एक बार आउट कर चुके हैं, इनकी कोई वीकनेस नहीं है। नंबर तीन पर आपको मिलते हैं डेविड मिलर। दोस्तों बड़ी कमाल बात है कि डेविड मिलर नंबर तीन बैटिंग कर रहे हैं, मतलब इन्हें आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं जीएल स्मॉल लीग दोनों के लिए, डिफरेंशियल हो जाएगा आप लोगों के लिए। अब लास्ट मैच हालांकि 25 का ही स्कोर कर पाए थे, तिरपन पारी सैंतीस का एवरेज है, पांच बार पचास से ऊपर का स्कोर है। आप यहाँ पे तिरपन मैचेस में पांच पचास मत देखिएगा, क्योंकि इनका जो नॉर्मल बैटिंग डाउन होता है वो पांचवें और छठवें नंबर पर होता है। यहाँ नंबर तीन खेले थे पिछले मैच में, इसका बेनिफिट निकाल सकते हैं। और पहले बैटिंग करते हुए दो पचास, सेकंड बैटिंग करते हुए तीन पचास है और इनको दिक्कत होती है लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर से। यहाँ आपको नौ का एवरेज नजर आएगा और राइट आर्म फास्ट बॉलर के सामने चौदह का एवरेज है। सामने वाली टीम में आपको दो दो राइट आर्म फास्ट बॉलर मिलेंगे, एक मिलेंगे आपको नसीम शाह, दूसरे मिलेंगे आपको मोहम्मद हसनैन। तो ये वो दो गेंदबाज हैं जो परेशान कर सकते हैं, इन दोनों को आपको पिक करके चलना पड़ सकता है। हालांकि दोस्तों कुछ और ऐसे प्लेयर भी हैं जो लेफ्ट आर्म भी है, लेकिन अभी उनका खेलना कंफर्म नहीं है, इसीलिए उनका रिकॉर्ड मैं आपको यहाँ पर दिखाने का फायदा भी नहीं है। अगर खेलते हैं वो तो उन पर आप नज़र रखिएगा, मैं आपको Telegram पे अपडेट दे दूंगा। फिर यहाँ पे कायरन पोलार्ड, 20 का स्कोर किया, रन आउट हो गए थे, सात पारी एक सौ अट्ठावन रन, इकतीस का एवरेज है। अब दोस्तों इन्हें भी चौथे नंबर पर बैटिंग करने का मौका मिल रहा है। उनतालीस पारी आठ सौ सतासी रन है, बत्तीस का एवरेज है, चार बार पचास से ऊपर का स्कोर है। हालांकि लास्ट मैच में अगर ऐसा होता, खुशदिल शाह ऊपर खेलने आते नंबर चार पे और पोलार्ड खेलने आते नंबर पाँच या नंबर छः पे, तो हो सकता है कि लास्ट जो मैच था वो ये टीम विन कर जाती, या फिर डेविड मिलर से हम सेम कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। अब देखा जाए तो पिछले एक साल में इन्होंने चार बार पचास से ऊपर का स्कोर किया है, तीन पचास पहले बैटिंग करते हुए है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने इनका ग्यारह का एवरेज रहता है, तो आपको मोहम्मद नवाज मिलेंगे सामने वाली टीम में, जो पहले भी इन्हें दो बार आउट कर चुके हैं, मोहम्मद नवाज। इसके अलावा राइट आर्म ऑफ ब्रेक है, बीस का एवरेज है। अगर हफीज गेंदबाजी करते हैं तो वो राइट आर्म ऑफ ब्रेक है। इसके अलावा इफ्तिकार अहमद भी आपको मिलते हैं, वो भी राइट आर्म ऑफ ब्रेक है। तो आपको दो से तीन ऐसे गेंदबाज मिल जाएंगे जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। कायरन पोलार्ड के लिए स्पिन के सामने रन बनाना मुश्किल होगा। फिर है इसके बाद खुशदिल शाह, बारह run last match not out थे, विन नहीं करा पाए अपनी टीम को, और क्वेटा के सामने इनका जो एवरेज है वो बारह का ही है और चार पारी में छह विकेट इन्होंने क्वेटा के सामने निकाले हुए हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं दोस्तों पिछले दो सालों की, तो इनका पैंतीस का एवरेज है, एक पचास है, तो बैटिंग बहुत स्पेशल तो नहीं है, लेकिन अगर गेंदबाजी की बात करें तो चौबीस में चौबीस विकेट है, तो काफ़ी हद तक सेकंड इनिंग की गेंदबाजी अच्छी रही है। बारह में सत्रह विकेट है। तो अगर सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करते हैं, पिछले मैच में ज़्यादा गेंदबाजी करने का मौका मिला नहीं था, तो अगर फिट हैं और गेंदबाजी करते हैं तो सेकंड इनिंग की गेंदबाजी में आपको बेनिफिट दे सकते हैं। इनको राइट आर्म फास्ट बॉलर चार बार पहले आउट कर चुका है। आपको यहाँ पे फिर से हसनैन और नसीम शाह दोनों मिलेंगे जो कि इन्हें परेशान कर सकते हैं। तो ये जो दो नाम है ना, हसनैन और नसीम शाह, हम तीसरी से चौथी बार देख रहे हैं, इनको पिक करना बनता है तो इनको टीम में जरूर शामिल करिएगा। इसके बाद है दोस्तों उस्मान खान। उस्मान खान ने लास्ट मैच खाता नहीं खोल पाए, अठारह पारी चार सौ छियालीस रन है, पच्चीस का एवरेज है, दो बार पचास से ऊपर का स्कोर है और एक शतक भी लगा चुके हैं। पहले बैटिंग करते हुए दो पचास है और जो शतक लगाया था वो सेकंड बैटिंग करते हुए था। यहाँ पे इनको समस्या है लेग ब्रेक गेंदबाजी से, पंद्रह का एवरेज है। वानिंदु हसरंगा सोलह ओवर डालते हैं, सोलहवां ओवर डालते हैं, पंद्रहवां भी डालते हैं, मतलब चौदह से लेकर सोलह ओवर तक आपको गेंदबाजी करने दिख जाते हैं। उस्मान खान नंबर छः बैटिंग कर रहे हैं, तो वहीं कहीं आपको बैटिंग करते हुए देखेंगे, वहीं कहीं आपको हसरंगा गेंदबाजी करते हुए देखेंगे। तो हसरंगा के पास में ये दूसरा चांस है कि किसी बल्लेबाज को आउट करें, तो हसरंगा कम से कम दो विकेट की एक्सपेक्टेशन हम रख के चल सकते हैं। उसामा मीर लेग ब्रेक गेंदबाजी, पिछले मैच में दो विकेट निकाले जरूर थे, लेकिन दोस्तों मेरे को नहीं लगता है कि ये उतने विकेट टेकर गेंदबाज हैं। कुछ और मैचेस को ऑब्जर्व करेंगे उसके बाद क्लियर कर देंगे। हालांकि एक पारी दो विकेट ये मिल चुके हैं इन्हें, और अगर आप ये दो विकेट देख के टीम में रख रहे हो तो बाकी आपकी मर्जी है। विकेट टेकिंग बॉलिंग तो नहीं थी ये जो मैंने देखा कल। इसके बाद अकील हुसैन इस बंदे को आप जानते हो पावर प्ले से अच्छी गेंदबाजी करता है। हालांकि दोस्तों पावर प्ले का जो विकेट है वो दोस्तों काफ़ी हद तक हमने देखा है कि बैटिंग सरफेस है, इसीलिए स्टार्टिंग में इन्हें विकेट नहीं मिल पाया और यही रीज़न था कि पावर प्ले में कोई विकेट भी नहीं गिरा है। तो अगर आप ये सोच के चल रहे हैं कि ये पावर प्ले में विकेट निकाल देंगे तो आप टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज को मत रखिएगा और आप अकील हुसैन को टीम में पिक कर लेना। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि टॉप ऑर्डर आप चारों प्लेयर को पिक कर रहे हो तो आप अकील हुसैन को ड्रॉप करके किसी और गेंदबाज को पिक कर सकते हो। इसके बाद एहसान उल्ला, इन्होंने तीन पारी में तीन विकेट निकाले हैं। एवरेज गेंदबाजी है, मतलब ये नहीं कहूँगा कि आएंगे और विकेट निकाल कर देंगे जैसा हमें कई गेंदबाजों को देख के लगता भी है। और इसके बाद दोस्तों शाहनवाज धानी है, अभी तक का रिकॉर्ड तो बहुत अच्छा रहा, कल बहुत गंदी गेंदबाजी की थी। अब कल जो मैच होगा उसमें हम देखते हैं कि क्या कमाल कर सकते हैं। हालांकि मेरी टीम में जगह बना लेंगे क्योंकि पुराना रिकॉर्ड बेहतर है। और इसके बाद समीन गुल हैं, बहुत ज़्यादा महंगे साबित हुए। हालांकि बहुत सारे रन ऐसे थे जो एज लगकर बने थे, लेकिन कुछ तो प्रॉपर बल्ले से निकले। छः पारी सात विकेट और बीस पारियों में तेईस विकेट इन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में निकाले हैं, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए तेरह में सत्रह विकेट हैं। अब यहाँ पे Sameen Gul power play, S Dhani, Akeal Hosein आपको मिलेंगे और इसके बाद आपको शाहनवाज धानी, ईसान उल्ला और शमीन गुल, ये आपको डेथ में भी मिलने वाले हैं। शाहनवाज धानी जहां तक ये बीसवां ओवर डालते हैं तो आपको वो डालते हुए दिखेंगे। अब हम बात कर लेते हैं जो दूसरी टीम है उसके बारे में। एक और चीज़ आपको बता दूं, अगर इस सब में से कोई प्लेयर ऐसा है जो नहीं खेलेगा उसका टेंशन मत लीजिएगा, रिकॉर्ड देख लीजिएगा, और जो खेलेगा उसका रिकॉर्ड आपको Telegram पे हम प्रोवाइड करा देंगे अगर प्रॉपर टाइम मिलता है तो। कल टाइम नहीं मिला था, कल आपको पता है कि क्या कंडीशन हुई थी, मैच लेट स्टार्ट हुआ था। अब यहाँ पे जैसन रॉय की चर्चा कर लेते हैं। मुल्तान के सामने तो कुछ अच्छा नहीं कर पाए हैं, दो पारी में चौंतीस का स्कोर, चौंतीस के एवरेज को मेंटेन किया है, अड़तीस हाईएस्ट स्कोर है और वैसे 25 के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं, छह पचास एक शतक है। अब जो जेसन रॉय है, पिछला दो तीन जो मैच निकला है वो अच्छा था, उसके पहले तो बहुत फ्लॉप रहे। बाकी अगर आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, इनको लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर से समस्या होती है। अभी हमने सामने वाली टीम में कोई लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर देखा नहीं है, तो उसके चलते जेसन रॉय को आप टीम में पिक करके चलिएगा। स्टार्टिंग में बैटिंग विकेट है, कप्तान उपकप्तान चाहे मत बनाना, लेकिन टीम में अभी जगह दे दीजिएगा। स्मॉल लीग की हम बात कर रहे हैं। विल स्मिथ दोस्तों ये अच्छे और हार्ड हिटर बल्लेबाज है, हालांकि मुल्तान के सामने उतनी चली नहीं है इनकी, दो पारी में सिर्फ चार रन बना पाए, लेकिन अच्छी बैटिंग कर लेते हैं। और चौंतीस पारी में आठ सौ इक्यासी रन है, सत्ताईस का एवरेज है, पांच बार पचास और एक शतक ये भी लगा चुके हैं और पहले बैटिंग करते हुए दो पचास और एक शतक है। और कमजोरी है इनकी लेफ्ट आर्म मीडियम। दूसरी जो कमजोरी है वो है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। अब मीडियम तो आपको ढूंढे से नहीं मिलेगा सामने वाली टीम में, लेकिन आपको एक ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज मिल जाता है जो कि है अकील हुसैन। अब ज़्यादा ही बड़े परेशानी है तो दिक्कत तो हो सकती है। बाकी 18 का एवरेज है, 18 का इतना बेकार एवरेज भी नहीं होता है, तो मान सकते हैं कि 50-50 चांसेस बनेंगे यहाँ पे। फिर इसके बाद है दोस्तों नंबर तीन पे हफीज़, रिप्लेसमेंट पे टीम में जगह बन पाई है। दस पारी में 350 रन है, 35 का एवरेज है, चार पचास, ये मुल्तान के सामने रिकॉर्ड है। और जितना भी रिकॉर्ड है पहले बैटिंग करते हुए है। गेंदबाजी भी कर लेते हैं, मुल्तान के सामने चार विकेट निकाले हैं। और रही बात इनकी कमजोरी की, तो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर और ऑर्थोडॉक्स के सामने इन्हें दिक्कत हो सकती है। अब चूंकि खुशदिल शाह पहले भी दो बार आउट कर चुके हैं और धानी भी दो बार पहले आउट कर चुके हैं, लेकिन एक और चीज़ है, अकील हुसैन आपको अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा गेंदबाज और मिल जाते हैं जो कि थोड़े से क्वालिटी रखते हैं अपनी ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी में। तो अकील हुसैन अब चाहे विकेट ये कह रहा हो कि स्पिन को सपोर्ट उतना नहीं है, चाहे विकेट ये कह रहा हो कि टॉप ऑर्डर अच्छा स्कोर कर रहे हैं, लेकिन हमें ये भी तो दिख रहा है कि अकील हुसैन जैसा जो गेंदबाज है वो कमजोरी है कम से कम टॉप ऑर्डर के दो बल्लेबाजों की। तो चांस बन सकते हैं। टीम कॉम्बिनेशन जब ग्रैंड लीग के लिए तैयार करो तो इस बात का ध्यान रखना, अगर अकील हुसैन को पिक कर रहे हो टॉप ऑर्डर के विकेट्स के लिए तो हफीज और विल स्मिथ को थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। इसके बाद सरफराज अहमद विकेट कीपर कप्तान, मुल्तान के सामने 19 का एवरेज है और पिछले तीन सालों में 20 से लेकर 23 तक की बात करूंगा 34 का एवरेज है और 4.50 है। उतना कुछ स्पेशल तो नहीं रहा, हालांकि एवरेज ठीक है 34 का है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने इन्हें भी समस्या है। तीसरा प्लेयर आया है दोस्तों ऑर्थोडॉक्स के सामने समस्या लेने के लिए, अकील हुसैन, खुशदिल शाह। इनको दोस्तों इसीलिए खुशदिल शाह को विकेट भी मिल रहे थे। आप पुराना रिकॉर्ड उठा के देखिएगा जो मैंने आपको ऊपर दिखाया भी था, खुशदिल शाह ने लास्ट सीजन के दोनों मैचेस में पांच विकेट निकाल दिए थे, एक में तीन थे, एक में दो विकेट थे शायद। तो इसीलिए विकेट थे क्योंकि ऑर्थोडॉक्स कहीं ना कहीं परेशान कर रहा है इनके बल्लेबाजों को। और यहाँ पे अब एक दूसरा गेंदबाज ऐड हुआ है, या तो ये हो सकता है कि दोनों में जो विकेट है वो बट जाएं, स्प्लिट हो जाएं, तो अकील हुसैन को एक या दो विकेट मिल जाए, एक या दो विकेट आप खुशदिल शाह के खाते में देख सकते हो, या फिर किसी एक के खाते में आपको बल्क में विकेट देखने मिल सकते हैं। इसके बाद नंबर पांच इफ्तिखार अहमद, अभी हाल ही में प्रैक्टिस मैच में छह सिक्स लगा के आए हैं छह गेंदों में लगातार, और प्रैक्टिस मैचेस में इन्होंने काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी। अब यहाँ पे देखना होगा दोस्तों टॉस के अकॉर्डिंग हम इन्हें टीम में पिक करेंगे। सात पारी में तिरासी रन है, मुल्तान के सामने एवरेज तेरह का है और गेंदबाजी में दो विकेट है। और पैंतीस पारी सात सौ छियासठ रन, उनतीस का एवरेज, पाँच पचास और एक सौ इनके खाते में दर्ज है। ये पिछले दो सालों का रिकॉर्ड है, चार पचास पहले बैटिंग करते हुए किया है। इनको लेफ्ट आर्म से समस्या है तो लेफ्ट आर्म तो मिलेगा नहीं, राइट आर्म फास्ट बॉलर भी नहीं है। अब लेग ब्रेक की बात करेंगे तो आपको उसामा मीर मिल सकते हैं जो कि लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं, तो देखना होगा कि वो इस नंबर पर गेंदबाजी करते हुए आएंगे या नहीं। फिर है दोस्तों इसके बाद अब्दुल बंगलेजई, जिन्होंने 25 में 548 किया है, 24 का एवरेज है, इमर्जिंग प्लेयर हो सकते हैं, चार बार 50 से ऊपर का स्कोर ये अपने टी ट्वेंटी कैरियर में कर चुके हैं। फिर यहां से आते हैं मोहम्मद नवाज, मुल्तान के सामने आठ में सात विकेट हैं और 19 में 13 विकेट इन्होंने निकाले हैं अभी तक अपने पिछले दो सालों में। उतना बेहतर रिकॉर्ड रहा नहीं जितना बेहतर ये गेंदबाजी कर लेते हैं। इसके बाद डॉन प्रिटोरियस 25 में 27 विकेट इनके खाते में दर्ज है और पहले गेंदबाजी करते हुए स्पेशली अच्छा कर लेते हैं, 16 में 17 है क्योंकि डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं और तीन में सैंतीस इनका हाईएस्ट है पहले गेंदबाजी करते हुए। फिर वानिंदु हसरंगा है, इनके बारे में मुझे बताने की आवश्यकता होनी नहीं चाहिए। अगर आप रेगुलर फैंटेसी क्रिकेट खेल रहे हैं, रेगुलर क्रिकेट देख रहे हैं तो इनको आप जानते होंगे बेहतर से। और दोनों पारियों में इनका रिकॉर्ड अच्छा है। Naseem Shah right arm fast, तीन में दो विकेट है, सत्ताईस में बत्तीस, बेहतर रिकॉर्ड। और सेम कंडीशन मोहम्मद हसनैन की, और पाँच में छः विकेट, बाईस में पच्चीस विकेट इनके खाते में दर्ज हैं। पावर प्ले में नसीम शाह, डॉन प्रेटोरियस और नवाज। डेथ में आपको कौन मिलेगा? नसीम, डॉन और हसनैन। ये आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। दोस्तों आप लोगों के लाइक और कमेंट की ही हमें जिज्ञासा रहती है कि आप लोग लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर करेंगे। टारगेट आपको पता है कि 200 के सब्सक्राइबर मतलब 2 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करना है इस आईपीएल से पहले पहले। तो ये आप लोगों के बिना होगा नहीं। घर के सभी मोबाइलों में सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और कैप्टन वाइस कैप्टन देखते हैं। रिजवान हसरंगा 90 परसेंट लोगों की चॉइस, जेसन रॉय रिस्की रहेंगे, फिर विल स्मिथ, इफ्तिकार और डेविड मिलर जीएल के लिए जाना चाहते हो तो कैप्टन वाइस कैप्टन देख लेते हैं। Telegram पे ज्वाइन कर ही लिया होगा आप लोगों ने। अब जो ये टीम है दोस्तों, ये अभी के अकॉर्डिंग एनालिसिस के अकॉर्डिंग तैयार की है। टॉस के बाद देखेंगे कि क्या चेंजेस कर सकते हैं पिच के अकॉर्डिंग। रिजवान कप्तान, Will Smith, David Miller, Jason Roy, Shan Masood. इसके बाद दोस्तों रखा है यहाँ पे हसरंगा और हफीज़ को, हसनैन यहाँ पे अकील हुसैन, शाहनवाज दहानी और यहाँ पे नसीम शाह को टीम में जगह दी है। एक चेंज कर सकता हूँ दोस्तों, हफीज़ को रिप्लेस कर सकते हैं, या फिर अगर थोड़ा सा रिस्क लेता हूँ तो इन दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करके थोड़ा नीचे तक आ सकता हूँ। अब टॉस के बाद देखेंगे कि क्या चेंज करना है, पिच कैसा रह सकता है, किसकी बैटिंग आने के चांसेस ज़्यादा हैं और कौन स्कोर कर सकता है। तो रहोगे साथ में Telegram पर तो करेंगे चेंजेस, नहीं तो वीडियो के अकॉर्डिंग आप कर ही सकते हो जो करना है आपको। मिलेंगे दोस्तों आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।